हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा इंग्लिश का 3.1 करेंगे, जिसका नाम है इट कैन बी डन. ठीक है, ये मैं आपको हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा ये पोएम, तो इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। ओके, तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। देखो हमारी पोएम का नाम क्या है, इट कैन बी डन, मतलब कि ये पॉसिबल है, आप कर सकते हो। तो देखो जो हमारे पोएट है यहाँ पर एक पॉजिटिव बात के साथ हमारी पोएम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, कि आप कर सकते हो, ये किया जा सकता है, ठीक है, कोई भी काम। लेकिन इस पोएम में पोएट एक ऐसे इंसान के बारे में बात कर रहे हैं जो हर एक चीज को नेगेटिव तरीके से देखता है, मतलब कि कोई भी काम स्टार्ट करने से पहले हार मान लेना या कोई काम स्टार्ट ना करना ये सोच के कि ये नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं पोएम, देखते हैं क्या बताया गया यहाँ पर। The man who misses all the fun is he who says it can't be done. देखो यहाँ पर मिसेस मतलब क्या, मिस करना मतलब कि खो देना, फन मतलब क्या होता है, मजा, इट कांट बी डन मतलब कि ये नहीं किया जा सकता है, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो यहां पर देखो क्या बोल रहे हैं कि ये एक ऐसा इंसान जो हर एक काम को बोलता है कि ये पॉसिबल नहीं है, इसको नहीं किया जा सकता है, तो वो इंसान वो सारे मजे को, वो सारे फन को खो देता है जो वो काम करने से मिलता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। समझ लो आपके टीचर ने एक प्रोजेक्ट दिया है, ग्रुप प्रोजेक्ट, ठीक है, जो आप दोस्तों को मिलकर बनाना है, ओके, एक दोस्त के घर पे जाकर। तो आप सारे दोस्त लोग मिलकर एक दोस्त के घर पे जाते हो जहां पर प्रोजेक्ट बनने वाला है। तो आप जब प्रोजेक्ट बनाते हो, मस्ती करते हो, साथ में बैठ के खाते हो, तो कितना मजा आता है, ठीक है। तो लेकिन वही अगर आपका एक दोस्त रहेगा, बोलेगा अरे प्रोजेक्ट नहीं बन पाएगा, क्या फायदा बनाकर, पता नहीं टीचर देखेगी या नहीं प्रोजेक्ट, तो ऐसा बोल के वो प्रोजेक्ट बनाने नहीं जाएगा दोस्त के घर। तो इससे क्या होगा, जो भी मस्ती दोस्त के घर करोगे, जो भी मजे करोगे, तो वो जो बच्चा रहेगा जो नहीं आएगा प्रोजेक्ट बनाने, वो सारी चीजें मिस कर देगा, ये सारे फन मिस कर देगा, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, in solemn pride he stands aloof and greets each venture with reproof. देखो सोलम प्राइड मतलब क्या होता है, मतलब कि एकदम सीरियस दिखना, हरदम सीरियस रहना। और अलूफ मतलब क्या होता है, मतलब कि अलग, जो किसी भी चीज में इन्वॉल्व ना होता हो, किसी चीज, भी चीज में हिस्सा ना लेता हो, ठीक है, उसको हम अलूफ बोलते हैं। स्टैंड मतलब खड़े होना। वेंचर मतलब क्या होता है, मतलब कि आप बोल सकते हो एक एडवेंचर, कोई भी रोमांचक काम। रिप्रूफ मतलब क्या, मतलब कि क्रिटिसिज्म, किसी भी चीज के बारे में बुरा बोलना, ठीक है। तो ये स्टेंजा में क्या बोल रहे हैं कि ये जो इंसान है जो हर किसी काम को बोलता है कि नहीं किया जा सकता, ये काम पॉसिबल नहीं है करना, वो इंसान एक अलग घमंड में रहता है, अपने आप को सबसे अलग समझता है और वो लोगों से अलग रहता है, कोई भी चीज में भाग नहीं लेता, हिस्सा नहीं लेता है, ठीक है। और वो हर एक वेंचर को, मतलब हर एक काम को, हर एक एडवेंचर को वो क्या करता है, क्रिटिसाइज करता है, मतलब उसके बारे में बुरा बोलता है। मतलब कोई अगर अच्छा काम भी करने जा रहा है तो उसकी बुराई करता है कि अरे ये क्या काम कर रहा है, ये तो पॉसिबल है नहीं, ये कैसे करेगा।
तो यहाँ पर उस इंसान के बारे में बात हो रही है, ठीक है, जो ना खुद तो कुछ काम करता है, अपने आप को सबसे अलग रखता है, और अगर दूसरा भी कोई काम करता है तो उसे भी क्रिटिसाइज करता है, उसके बारे में बुरा भला बोलता है, ठीक है। अब आगे देखो आपको क्या है, Had he the power he would efface the history of the human race. अब देखो इफेस मतलब क्या होता है, इफेस मतलब कि वाइप आउट करना, मिटा देना, ठीक है। और हिस्ट्री मतलब क्या आपको मालूम है, अतीत ह्यूमन रेस मतलब जो हमारी इंसान, जो इंसान की जो रेस है, ठीक है, हम लोग। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि अगर ऐसे इंसान के पास पावर रहे जो हर काम को करने से पहले ही बोलता है कि नहीं किया जा सकता, तो ऐसा इंसान ह्यूमन रेस को ही खत्म कर देता, इंसानियत को ही खत्म कर देता। कैसे देखो, आपको पता है पहले के समय में इंसान लोग कैसे रहते थे, चट्टान पहाड़ जो गुफा रहती है उसमें रहते थे, फिर धीरे धीरे उन्होंने आग जलाना सीखा, फिर उन्होंने पहिया बनाया, पहिए के ऊपर सामान वामान लेके जाते थे, फिर खेती बाड़ी करना शुरू किया, फिर उसके बाद अलग अलग इन्वेंशन किए, उससे आज हम जो जगह पर पहुंचे हैं तो ये इसे धीरे धीरे करके पहुंचे हैं। लेकिन अगर ऐसा इंसान जो हर काम को करने से पहले ही बोलता है ये नामुमकिन है, किया नहीं जा सकता, ऐसे इंसान के हाथ में अगर ये सब पावर रहती तो वो तो इंसानियत को आगे बढ़ने ही नहीं देता। हम जो इंसान लोग हैं इतने विकसित करते ही नहीं, हो सकता है हम भी आज खत्म हो जाते, बाकी जो कुछ जानवर है खत्म हो चुके हैं उनके जैसे, ठीक है। अब आगे क्या है, We would have no radio or motor cars, no streets lit by electric stars. देखो क्या बोल रहे हैं कि और अगर ऐसा इंसान, ऐसे इंसान के हाथ में पावर रहती तो हमारे पास न रेडियो रहती, न गाड़ियां रहती और न हमारी सड़कों पर स्ट्रीट लाइट रहती जिससे सड़कों पर, रास्ते पर उजाला रहता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमारे जीवन में नहीं रहती अगर ऐसा इंसान, ऐसे इंसान के हाथ में पावर रहती, ठीक है, जो हर काम को बोलता है कि नहीं किया जा सकता, ये पॉसिबल नहीं है करना। अब आगे क्या है, no telegraph no telephone would linger in the age of stone. देखो यहाँ पे टेलीग्राफ मतलब क्या होता है, टेलीग्राफ भी एक तरीके का डिवाइस है जिससे हम मैसेज एक जगह से दूसरी जगह भेजते थे। और टेलीफोन क्या है आपको मालूम है, जिस पर हम बात करते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, ठीक है। लिंगर मतलब क्या, अटके रहना, फंसे रहना। एज ऑफ स्टोन मतलब क्या, ऐसा समय जब इंसान लोग ए, ए, आपने ईवीएस टू में पढ़ा होगा, ठीक है, स्टोन एज बोलते हैं ना, जब इंसान लोग पत्थर से औजार बनाते थे, पत्थर से अपने सारे टूल्स बनाते थे, तो उस स्टेज को हम स्टोन एज बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या बोल रहे हैं कि अगर ऐसा इंसान जो हर चीज को बोलता है कि पॉसिबल नहीं है, तो वो उसके हाथ में अगर पावर रहती तो हमें ना टेलीग्राफ, ना हमें टेलीग्राफ मिलता, ना टेलीफोन मिलता, और हम जो एज ऑफ स्टोन है, जो स्टोन एज का टाइम था उसी में अटके रहते, क्योंकि ना कोई इन्वेंशन हो पाता, ना हमारे जो ह्यूमन रेस है वो आगे बढ़ पाती, तो हम वैसे के वैसे ही रहते, ठीक है, एकदम बिछड़े हुए स्टोन एज के समय के। Okay, the world would sleep if things were run by man who say it can't be done. क्या बोले, और पूरी दुनिया सोई रहती अगर दुनिया ऐसे इंसान द्वारा चलाई जाती जो ये हमेशा बोलता कि ये नहीं किया जा सकता है, ये काम करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ये तुमसे नहीं होगा। अगर ऐसे इंसान द्वारा दुनिया राज की जाती, दुनिया पर इसका राज चलता, तो कोई काम हो ही नहीं पाता, सब लोग सोए रहते, कुछ काम करते नहीं, ठीक है? तो देखो जो हमारी पोएम है, इसके पोएट कौन है? एनोनिमस। देखो एनोनिमस क्यों लिखा है? जब हमें किसी भी राइटर या पोएट के बारे में नहीं मालूम रहता तो हम एनोनिमस लिखते हैं। तो ये पोएम के पोएट कौन है हमें नहीं पता है, इसके लिए हमने एनोनिमस लिखा है। ओके, आई होप ये पोएम आपको अच्छे से समझ गई होगी। अभी इसके अगले वीडियो में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.